दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Edmund Spenser की फेमस पोएम को पढ़ेंगे My Love Is Like to Ice and I to Fire. ये एक चौदह लाइनों की सोनेट है जो उनके फेमस कलेक्शन Amoretti में शामिल है। इसके अंदर Edmund Spenser ने प्यार की ताकत को दिखाने की कोशिश की है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। ये फेमस कलेक्शन Amoretti में सोनेट नंबर थर्टी है और इस सोनेट में यहाँ पर एलिजाबेथ बॉयल को कोट कर रहा है, जो बाद में इनकी वाइफ बन गई थी आगे चलकर। इस पोएम में स्पीकर बोलता है कि जिस लड़की से वो प्यार करता है वो एकदम गर्म जोशी के साथ, एकदम पैशन के साथ में करता है, लेकिन जब वो लड़की उससे मिलती है वो एकदम कोल्ड होकर मिलती है। स्पेंसर को अपने प्यार की इंटेंसिटी समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि वो लड़की जितना ज़्यादा स्पेंसर से दूर जाती जा रही है, इसका प्यार उतना ज़्यादा गहरा होता जा रहा है उस लड़की के लिए। पोएम की फर्स्ट लाइन में वो बोलते हैं, My love is like to ice and I to fire, कि जिस लड़की से मैं प्यार करता हूँ वो एकदम बर्फ़ की तरह ठंडी है और मैं किसी आग की तरह गर्म हूँ, पैशनेट हूँ अपने प्यार को लेकर। How comes it then that this her cold so great, कि ऐसा क्यों हो रहा है कि उस लड़की की ये कोल्डनेस इतनी ग्रेट है, आई I mean mean, इतनी स्ट्रांग क्यों है कोल्डनेस कि मेरे हॉट डिज़ायर्स उसको पिघला नहीं पा रहे हैं। Is not dissolve through my so hot desire, मेरे जो गर्म डिज़ायर्स हैं वो उसको पिघला नहीं पा रहे हैं उसकी ठंडक। But harder grows the more I her entreat, मैं उसको जितना ज़्यादा प्यार करने के लिए बोलता हूँ वो उतनी ही ज़्यादा कोल्ड और हार्ड हो जाती है। दोस्तों यहाँ पर एंट्रीट वर्ड का मतलब है रिक्वेस्ट करना। तो जितनी मैं उससे रिक्वेस्ट करता जाता हूँ उतनी ही ज़्यादा वो हार्ड हो जाती है, कोल्ड हो जाती है, उतना ही ज़्यादा मुझसे दूर भागती है। But how comes it that my exceeding heat is not allayed by her heart frozen cold, अगर ऐसा नहीं हो पा रहा है तो फिर ऐसा क्यों नहीं होता कि उसकी ठंडक के आगे मेरी गर्मी कम हो जाए, मतलब मेरे बर्निंग डिज़ायर्स कुछ कम हो जाएं जब उसकी फ्रोजन हार्ट के कांटेक्ट में वो आए। मतलब मैं अगर उसको गर्म नहीं कर सकता तो वो मुझे ठंडा कर ले। यहाँ पर ये जो वर्ड है अलाइड, इसका मतलब ये है इंटेंसिटी में कमी आना। कि यहाँ पर स्पेंसर ऐसा बोलते हैं कि इसका उल्टा होता है हमेशा, कि मैं जितना ज़्यादा उसके करीब जाता जाता हूँ, but that I burn much more in boiling sweat, कि जितना ज़्यादा मैं उसके क्लोज जाता हूँ उतना ज़्यादा जलने लगता हूँ गर्मी से, इतना ज़्यादा गर्म होता हूँ कि मेरा स्वेट यानी पसीना भी बॉयल होने लगता है। I feel my flames augmented many more, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं फील करता हूँ मेरी आग की जो लपटें हैं, मेरी फ्लेम्स, वो बढ़ती ही जाती है, बढ़ती ही जाती है। ऑगमेंटेड का मतलब बढ़ती ही जाती है। क्या इससे भी ज़्यादा हैरान करने वाली चीज़ होगी इस दुनिया में, बताओ। यहाँ इस लाइन में बोलते हैं what more miraculous things may be told, कि इससे भी ज़्यादा हैरान करने वाली, मिरेकुलस का मतलब है यहाँ पर हैरान करने वाली, मतलब चमत्कारी चीज़ होगी इस दुनिया में, बताओ। That fire which all things melt should harden ice, कि मेरे डिज़ायर्स की फायर जो इतनी गर्म है कि किसी भी बर्फ़ को पिघला दें, लेकिन उसकी कोल्डनेस को पिघला नहीं पा रही है, बल्कि जितना ज़्यादा मैं उसके क्लोज होता जाता हूँ उतना ज़्यादा वो कोल्ड हो जाती है, उसकी बर्फ़ और ठंडी हो जाती है और हार्ड हो जाती है। And ice which I congealed with senseless cold should kindle fire by wonderful device, या फिर उसकी वो सेंसलेस कोल्डनेस इतनी ज़्यादा इनक्रेडिबल है कि मेरी आग को और भड़का रही है। यहाँ पर वो बोलना चाह रहे हैं कि कोई वंडरफुल डिवाइस है जो ऐसा कर रहा है, कोई वंडरफुल डिवाइस है उसकी कोल्डनेस के पास में जो मेरी आग को इतना ज़्यादा भड़काती जा रही है। तो कुदरत का क्या करिश्मा है। लास्ट वाले कपलेट में ऐसा बोलते हैं, such is the power of love in gentle mind that it can alter all the course of kind, कि प्यार में इतनी ज़्यादा ताकत होती है, प्यार इतनी अजब चीज़ होती है कि नेचर के एलिमेंट्स एकदम अलग सा रिएक्ट करने लगते हैं, एकदम नेचर के लॉ के अगेंस्ट एकदम अलग सा रिएक्ट करने लगते हैं। प्यार में इतनी ताकत होती है कि नेचर के रूल्स को भी बदल सकता है। बर्फ़ आग को भड़का सकती है और आग बर्फ़ को जमा सकते है, जमा सकती है। ओवरऑल इस पोएम के अंदर स्पेंसर ने प्यार की ताकत को दिखाने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ इस पोएम में आपको लाइन बाय लाइन टेक्स्ट समझ में आया होगा।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।